नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। Aligarh Muslim university किसने बनाई, किसने स्थापना की उसकी और कैसे उसका प्रोसेस सब बनता चला गया। हालांकि हमने इतिहास की बुकों में तो पढ़ रखा है, सर सैयद अहमद ने हमारे Aligarh Muslim University का एक आधारशिला रखने की कोशिश की थी और वो जब ऑक्सफोर्ड या बाहर जब जाते थे तो वहां के यूनिवर्सिटी से सीख कर हमारे यहाँ पे चीजों को लागू करने की कोशिश भी करते थे। पर यह प्रश्न जब उठा 1967 में, a five-judge constitution bench in the case very important called as Aziz Basha versus Union of India case has ruled that time कि जो amu है, Aligarh Muslim University was neither established nor administered by Muslim minority. तो एक सवाल उठने लगा था कि आखिर जो इतिहास में हम पढ़ते आ रहे हैं और जो जजमेंट है दोनों इतना अलग कैसे हो सकता है और आखिर आज हम इसकी चर्चा कर क्यों रहे हैं? क्योंकि जब आप ये चर्चा सुन रहे होंगे या कुछ दिन बाद भी आप सुनेंगे, इसके आसपास ही 7 जजेस का एक बेंच है जो इस केस को सुन रहा है। It held that it can't enjoy protection for minorities to administer educational institutions under Article 30 Clause 1 of the Constitution. तो जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस डिफाइंड हैं, जो टैग्ड हैं, उनको मिलता है कुछ लाभ और आर्टिकल 30 हमारे संविधान का जो एक बहुत बड़ा राइट मिलता है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का, वो यहां पे शायद अगर माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं टैग मिला है तो वो इस्तेमाल भी नहीं कर सकता। अब समझते हैं आखिर ये वापस से क्यों अभी उठा। ये केस वापस से निकलने वाला है। 1967 के बाद नवंबर 26, 1981 में दो जज का एक बेंच बनेगा, Anjuman A Rahmania versus district inspector of schools case, question the correctness of the Aziz Basha ruling and referred the matter to a 7 judge bench case. अब इन्होंने यही यहां पे किया कि अभी 5 जज का एक बेंच ने तो बोला कि ये माइनॉरिटी का दर्जा नहीं रखते, पर 1981 में दो जज का बेंच ने क्वेश्चन किया कि शायद कुछ ना कुछ मुझे करेक्टनेस या एरर पे कुछ बात करनी पड़ेगी और इसके सुलझाने के लिए अगर 5 बेंच का जज ऑलरेडी का जज का अगर आ चुका है जजमेंट, तो अब आपको 7 जज का ही बेंच बनाना पड़ेगा। उस समय से लेकर 1981 से लेकर आज हम 2024 में खड़े हैं, 40 साल से ऊपर बीत चुके हैं। अब आज 7 जजेस की बेंच है जो इस केस को सुन रही है और एडवोकेट वहां पे अपनी अपनी दलीलें दे रहे हैं। समझिएगा, ये मैटर पेंडिंग तो था केस में कि 7 जज बेंच बनना चाहिए था, पिटिशंस इलाहाबाद हाईकोर्ट में पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए। क्यों पढ़ते गए? क्योंकि amu Aligarh Muslim University, University अपने आप को माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन का दर्जा देते हुए खुद को रिजर्व करने लगा था seats for Muslims in certain cases and in certain courses.
तो जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है उसके पास कुछ पावर होगा कि वो सीट रिजर्व कर सकती है, पर चूंकि इसको माइनॉरिटी दर्जा नहीं मिला था फिर भी ये अपने सीट्स को रिजर्व कर रही थी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 2006 में declare that AMU was never a minority institution, ये कभी भी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं है, and that reservation for Muslims in postgraduate courses was declared as unconstitutional and impermissible. मतलब 1960s वाली बात को ही फिर से दोहराया गया कि ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं है, ना इसके प्रोसेस वैसे हैं, ना ये एडमिनिस्टर वैसे की जा रही है। हेंस इसको कोई भी लाभ नहीं मिलेगा Article 30 क्लॉज 1 के तहत, जहां पे वो सीट्स रिजर्व कर सकते थे माइनॉरिटीज मुस्लिम्स के लिए। अब एक सवाल उठता है और इस सवाल में आप भी शामिल होइए हमारे साथ। पॉलिटिक्स का नजरिया ही अलग है, पर हमें जाना नहीं उसमें। हम आपको बस एक पहाड़ का एक ग्राफ दिखाना चाहते हैं जो बिल्कुल पहाड़ का शेप लिया हुआ है। 2005 से लेके 2013 या 12 तक अगर आप देखेंगे तो एक ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन के पहले हम आपको बारे में बता दें, national commission for minorities, national commission for minority educational institutions है, national minorities, national commission for minority educational institutions है, जो आपका बनता है क्वासाई जुडिशियल बॉडी, फंड कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट। ये कब बन रही है? 2004 में। 2004 में बन रही है, याद रखिएगा। क्वासाई जुडिशियल है, can grant the minority status to institutions set up by individuals और organisations from Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Jain और पारसी कम्युनिटी। अगर ये कोई इंस्टीट्यूशन बना रहे हैं तो इसके ऊपर दर्जा देने के लिए मुझे NCMEI के पास जाना पड़ेगा, मतलब national commission for minority education institution, जो 2004 में बॉडी बनाई गई। कैसी बॉडी थी? क्वासाई जुडिशियल बॉडी थी। ये बॉडी बनती है 2004 में और लगातार 2005 से आप देखेंगे तो इतने इंस्टीट्यूशंस को माइनॉरिटी का दर्जा दिया जा रहा था पर साल। अगर आप देखें तो 2012-13 के आसपास 1900 भी एक समय आया था कि 1900 माइनॉरिटी एजुकेशनल दर्जा दिए गए थे। और 2014 के बाद से अचानक से नंबर गिरता है और 2021 में जो हमारे पास लास्ट डेटा है, पूरे साल में 6 इंस्टीट्यूशंस को बस माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन का दर्जा दिया गया। सवाल ये नहीं है कि क्यों दिया गया, क्यों नहीं दिया गया, सवाल ये है कि कैसे ग्राफ बढ़ता है और कैसे ग्राफ गिरता है। एजुकेशन को किसी एक एंगल से जब देखेंगे तो परेशानी आएगी ही आएगी। एजुकेशन अपने आप में सब ग्रंथ, सब धर्म, सबसे ऊपर है। सब पॉलिटिक्स हो जाए, सब राजनीति हो जाए, हमेशा इसके ऊपर ही एजुकेशन को रखना पड़ेगा। तो इसके ऊपर कृपया करके हम लोग में से किसी को भी हक नहीं है कि हम कुछ भी करें, हम बढ़ाएं भी बहुत तेजी से और घटाएं भी बहुत तेजी से, ये हमारे पास हक नहीं है। अगर लगता है आपको कि माइनॉरिटी एजुकेशन का दर्जा देना चाहिए तो आप Article 30 को फॉलो करिए, आप दर्जा दीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं देना चाहिए तो आप स्वाभाविक से एक रूल बना दीजिए कि नहीं मिलना चाहिए।
ये एनसीएमआई बनता है 2004 में और दर्जा देना चालू होता है। State government too can independently grant the minority status, मतलब सरकार जो राज्य की उसके पास भी पावर है कि वो भी माइनॉरिटी का दर्जा दे सकती है, which allows an institution to reserve up to half its seat for members of its community. तो जो कम्युनिटी उस इंस्टीट्यूशन को बना रही होगी वो आधी सीट रिजर्व रखेगी अपनी कम्युनिटी के लिए। ये पावर कब आएगा? जब वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन का दर्जा पा चुकी होगी, जो राज्य सरकार भी दे सकती है। अगर अब आप इतना समझ चुके हैं तो आगे थोड़ा सा हम आपको टेक्निकल लेके चलते हैं। आर्टिकल 30 की बात करते हैं। आपके सामने social and cultural educational rights है हमारे पास, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30। आर्टिकल 30 साफ बोलता है all minorities whether based on religion और लैंग्वेज, दोनों है minority, shall have the right to establish and administer, establish करने का भी एडमिनिस्टर करने का भी राइट उन्हीं के पास है। तीस वन बोलता है deals with the fixation of the amount for acquisition of property of any educational institution established by minority. Article तीस दो बोलता है states that the government should not discriminate against any educational institution on the ground that it is under the management of a minority, whether based on religion or language, while giving the aid. जब आप एड दो तो आप भेद मत करो कि ये इस कम्युनिटी ने बनाया, ये इस कम्युनिटी ने बनाया, मतलब एकदम इक्विटी आपको रखनी है। आर्टिकल 30 अपने शब्दों में बिल्कुल साफ है। अब ये डिसीजन लेना था सरकार को, सरकार अपने अपने हिसाब से डिसीजन लेती जा रही थी। पर खैर हम थोड़ा सा और इसमें जाने की कोशिश की और हम ढूँढने की कोशिश की कि आखिर क्या है राइट्स हमारे पास। तो आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 हमें मिलता है। 29 में protection of interest of minorities पर 29 अलग इसलिए है क्योंकि 29 में any section of the citizens residing in any territory, any part of the country having a distinct language will have the right to conserve it. Any section of citizens, not necessarily minority. पर जब आर्टिकल 30 की बात करते हैं तो ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस की ही बात करता है, वेदर बेस्ड ऑन रिलीजन और लैंग्वेज। क्या-क्या पावर आते समझिएगा। The Right to Education Act does not apply to minority schools or institutions. Reservation does not apply to these schools. No limit on what percentage of students from respective minority school has to admit. No limit on how many minority schools can exist in area. ये minority schools की बात हो रही है। Can have any fee structure, can have own admission criteria. Schools affiliated to CBSE or CISCE can directly apply to NCMI, जो आपका नेशनल कमीशन बना। If state authorities strictly impose any rules on minority schools, the schools may take up the issue on the judicial front. ये आर्टिकल 30 से हमें निकलता हुआ दिख रहा था और लॉ बनते हुए दिख रहे थे। पर फिलहाल जो केस चल रहा है वो है Aligarh muslim university का, जहां पे बहुत अच्छे कोर्सेज होते हैं, लोग बहुत मात्रा में वहां अप्लाई भी करते हैं और पढ़ने की कोशिश भी करते हैं।
पर हमें आज वापस में वही प्रश्न उठ रहा है कि जब 1960s में बोला गया कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं है और आज लगभग 81 के 40 साल बाद वापस से सेवन जज का बेंच बन रहा है, तो हम समझ सकते हैं कि कितना डायलेटरी प्रोसेस होता है। आज भी इस इंस्टीट्यूशन को यह नहीं पता चल पा रहा है कि आखिर वो क्या है, क्या टैग है, और ऐसे कंफ्यूजन में हो सकता है कुछ लोग अपना बेनिफिट भी कर लेते हैं और कुछ लोग अपना नुकसान भी कर लेते हैं। बहरहाल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एक एजुकेशन का एक मंदिर है, वो कहीं पे भी हो उसको एक मंदिर के तौर पे ही देखना चाहिए, एक प्लेस ऑफ वर्शिप देखना चाहिए, एक प्लेस ऑफ पढ़ाई देखनी चाहिए, एक प्लेस ऑफ पॉजिटिविटी देखनी चाहिए वहां पे। और उसके पीछे कोई भी ऐसा अगर तत्व जहां पे हमें लगता है कि एजुकेशन हैम्पर हो, वो होने नहीं देना चाहिए। और जिन लोगों के भी एक्सेस में होना चाहिए एजुकेशन, उनको जरूर लाभ मिलना चाहिए वहां पर। ये मानना है, जजमेंट अवेटेड है, देखते हैं क्या आता है। हालांकि दलीलें चल रही हैं दोनों ही तरफ से। आपको बता दें, ऐसी और चीजों को समझने के लिए और जानने के लिए आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। और आपसे पहले हम ये पूछना भी चाहेंगे कि आपने amu तो देख लिया, हम आपसे जानना चाहते हैं कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी किसने इसकी आधारशिला रखी, कैसे रखी और कौन से साल में रखी, आपसे हमें जानना है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। जनवरी Extension Offer चल रहा है, 12 महीने का अगर आप लेते हैं तो 4 महीने का एक्सटेंशन है, 18 महीने का लेते हैं 6 महीने का एक्सटेंशन, और आप कोड यूज कर सकते हैं CMC। साथ ही में फाउंडेशन बैच हमारा चालू है, 5 जनवरी से आप जुड़ सकते हैं। हमारी test series भी बहुत सारी चल रही है, तो एक हमारी है ये सिंपल test series है 2499 में, एक है 899 में जहां पे आपको प्रिंटेड नोट्स मिल जाएंगे, और 3499 में आपको पूरा इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। मॉक इंटरव्यूज हमारे यहाँ चल रहे हैं, तो जो लोग इस बार दे रहे हैं इंटरव्यू जरूर जुड़ जाइएगा हमारे साथ और दीजिएगा अपना mock interview. That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद।